कैसे हैं आप सब लोग? Hi guys, welcome to the amazing class once again. देखते हैं लिक्विड सॉल्यूशन स्टार्ट करें, ठीक है ना? और मस्त कॉन्सेप्चुअल वे में पढ़ेंगे, रटना कुछ भी पड़ेगा नहीं, because सब कुछ on the proof on the go बात करने वाले हैं। सब कुछ हम प्रूव करेंगे, सब कुछ साइंटिफिकली देखेंगे, सब कुछ आपके एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलेंगे और जो आपके NEET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। तो कैसे हैं बाय the way? अच्छे हैं? Good evening, good evening everybody, good evening. So अच्छा, क्या सोचे थे कि vt sir नहीं आएंगे? गलत, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं भाई साहब। ओके, समझे? यस, साउंड अभी हो जाएगा हाई, टेंशन मत लो, साउंड अभी हो जाएगा हाई, राइट? या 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 तो सब कुछ सही है ना? Sound and audio and video is everything is good, right? तो हाँ, एनसीईआरटी सीरीज आज नहीं हो पाया है, वो कल हो गया, ठीक है ना? आज नहीं हो पाया। एक्चुअली क्या है ना, वो एनसीईआरटी सीरीज उनतीस को ही खत्म हो रहा था, तो मैंने सोचा कि जब तीस को बोला है बच्चों को तो उनतीस को क्यों खत्म करूं, आज एक दिन छुट्टी ले लेता हूं। <laughs> तो मैंने एक दिन छुट्टी ले ली, संडे को लगा रखा है, ठीक है, संडे को लगा रखा है क्लास। तो एनसीईआरटी हाईलाइट संडे वाली होगी, मतलब कल भी होगी, फिर संडे को भी होगी, ठीक है ना? यस। तो क्या लगा था आपको नहीं आएंगे? गलत, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं भाई साहब, ठीक है ना? चलिए, तो यस, टेलीग्राम चैनल को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो बेटा कर लीजिए, यहाँ पे क्या नोटिफिकेशंस वगैरह मिलते रहते हैं, ठीक है ना? एक बार मैं चेक कर लेता हूं कि क्या शेयर हुआ है उसमें या नहीं हुआ है। Let's check, हो गया होगा, ठीक है ना? लिक्विड सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं, चलिए फिर लिक्विड सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। क्या कहते हैं, मोटिवेशन, मोटिवेशन की अभी दिया था थोड़े दिन पहले। हाँ, एक साइकोलॉजिकल सेशंस, मैं ऐसा सोच रहा हूँ आपको कि हाँ, अब exam आ रहा है ना, तो आपकी साइकोलॉजी को भी सुधारना पड़ेगा, तो साइकोलॉजिकल सेशंस बना देते हैं पंद्रह बीस मिनट की ना, हर सैटरडे को ऐसा बना देते हैं। मैंने ऐसा आज सुबह ही सोच रहा था ऐसा, और वो अच्छा भी लगा मेरे को, ठीक है ना? How to sleep, how to wake up, how to ऐसा, how to this, how to that, सब कुछ, ठीक है ना? यस, चलिए स्टार्ट करें, स्टार्ट करें session को। यस, हाफ तो टूट चुके, कैसे? अच्छा, हाफ तोड़ दिया है, okay, very good, that's good, that's good. चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ग्रुप सेवनटीन एटीन कब होगा? कल होगा, और कोऑर्डिनेशन परसों होगा, एंड सो ऑन सो, ठीक है ना? यस, चलिए तो टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन कर लिया होगा। अगर आप क्रैश कोर्स में आना चाहते हैं तो जो बाईस तारीख से क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है उसमें एनरोल कर सकते हैं आप यूजिंग the course Baahubali. तीन महीने का कोर्स लेंगे, अगस्त तक वैलिड होगा। वैसे चार सवा चार महीने हैं, बट अगस्त तक वैलिड होगा।
In three months course only आप यहां you know आप ले सकते हैं। उसके बाद बेटा अगर आप इलेवेंथ से ट्वेल्थ गोइंग है या फिर अगर आप इलेवेंथ में आ रहे हैं और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो फिर ये प्लान आपके लिए बहुत अच्छा है। आज से ही लग जाइए और फोड़ने के लिए तैयार हो जाइए, राइट। अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं ना, आ, जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ गोइंग है या फिर इलेवेंथ में है, तो वो लोग आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा। यहाँ पे आपको बाहुबली कोड लगा के डिस्काउंट मिल जाएगा और काफी अच्छा आपको तैयारी हो जाएगी। चलिए अब करते हैं मेन बात जो हमारी कंटेंट की है, वो सब तो चलते रहेगा, these are the part and parcel of the life. अब आते हैं बेटा सॉल्यूशंस चैप्टर के ऊपर कि सॉल्यूशन चैप्टर के अंदर हमें क्या पढ़ना है, ठीक है ना। सबसे पहला इसका जो चैप्टर है ना, इसका नाम है बेटा लिक्विड सॉल्यूशन। ये जो चैप्टर है इसका नाम है दोस्त लिक्विड सॉल्यूशन। अच्छा, ये क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर है, एनसीईआरटी में इंपॉर्टेंट है और इतिहास गवाह है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी जिंदगी में पलटने का मौका मिला है आपको, तो आपको ये रियलाइज हुआ होगा कि बेटा एक क्वेश्चन तो हर साल यहां से आ ही रहा है। इस बात का इतिहास गवाह है कि एक क्वेश्चन तो भाई इस चैप्टर से फंसेगा फंसेगा। और अगर इस चैप्टर के फॉर्मूले पता है तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करिए, आंसर आता है। यहां से बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट और कोई डीप में फंसाऊ क्वेश्चन नहीं आता। एग्जामिनर ये सोच के चलता है कि ये क्वेश्चन एक बार आप पढ़ के जरूर आओ, ठीक है। तो अगर आप सुने हैं, लेक्चर्स को अटेंड भी किया है, तो it is more than sufficient कि आप यहां से चार नंबर स्कोर कर जाओगे। चलिए, तो इस चैप्टर का नाम है बेटा लिक्विड सॉल्यूशन। सबसे पहले समझते हैं कि सर सॉल्यूशन क्या है, व्हाट इज सॉल्यूशन एक्चुअली, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो जो सॉल्यूशन होता है ना, दो और दो चीजों के मिलाने से अगर होमोजीनियस मिक्सचर बनता है, there are two types of mixture, homogeneous, heterogeneous. अगर दो और मोर सब्सटेंस को मिलाने से अगर मेरे पास होमोजीनियस मिक्सचर जनरेट हो रहा है तो मैं इसको क्या बोलूंगा बेटा, सॉल्यूशन। ठीक है, अब सुनिएगा होमोजीनियस मिक्सचर का क्या मतलब है। ट्रांसपेरेंट होगा, आपको ट्रू सॉल्यूशन बनेगा। कुछ यहां से अगर टॉर्च पास करेंगे, टॉर्च की लाइट अगर आप जलाएंगे तो उस तरफ उस पार तक आपको दिखाई देगा। This is homogeneous mixture. कहने का मतलब है कि आपको लगेगा नहीं कि यह सॉल्यूशन है। होमोजीनियस मिक्सचर की खास बात यह होती है कि इसमें दो और दो से ज्यादा कंपोनेंट हैं, बट आपको लगता नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको लगेगा कि एक ही सॉल्यूशन है, ट्रांसपेरेंट है। जैसे जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं शुगर प्लस वाटर ले लूं, जैसे फॉर एन एग्जांपल मैं चीनी को क्या घोल दूं बेटा, पानी में, ठीक है ना, चीनी को क्या घोल दूं बेटा, पानी के अंदर। अच्छा, चीनी को पानी के अंदर घोलते हैं तो एक काम कर लेते हैं बेटा, चीनी को पानी के अंदर घोल देते हैं तो क्या इसका मकसद क्या है, what do you mean by this?
सोचो जब आप शरबत बनाते हो तो क्या आपको अलग से चीनी दिखाई देता है? ऑब्वियसली पूरा उसको स्टीर करोगे, पूरा मिलाओगे, उसके बाद की बात करें, जब सॉल्यूशन बन जाए तो ऑब्वियसली वो आपको ट्रांसपेरेंट दिखाई देता है, आपको अलग से चीनी थोड़ी दिखाई देता है, अलग से पानी थोड़ी दिखाई देता है। तो वो एक होमोजीनियस मिक्सचर है। सिमिलरली मान लो आपको क्या हो गया, लूज मोशन हो गए, हो सकता है आपके, तो क्या हो गया बेटा, उसमें आपको नमक भी, चीनी भी और पानी भी मिला के दिया जाता है। तो क्या आपको अलग से नमक, अलग से चीनी, अलग से पानी दिखाई देता है, या फिर एक ट्रांसपेरेंट टाइप का सॉल्यूशन दिखता है, है ना? तो वो होमोजीनियस मिक्सचर है, उसमें टू और मोर सब्सटेंस हैं। मैंने चीनी और पानी का भी लिया, दो सब्सटेंस का, चीनी पानी नमक का भी लिया, दो से ज्यादा सब्सटेंस हो, तो उसको हम सॉल्यूशन कहते हैं। अब किसी भी दुनिया के सॉल्यूशन की बात करिएगा, दुनिया के किसी भी सॉल्यूशन की अगर हम बात कर लें तो उसमें दो चीज तो होना तय है, एक होता है बेटा सॉल्यूट और दूसरा होता है बेटा सॉल्वेंट। दुनिया के किसी भी मैं सॉल्यूशन की बात कर लूं, एक होता है बेटा सॉल्यूट और दूसरा होता है बेटा सॉल्वेंट। आप देख सकते हैं दुनिया के किसी भी आप चीज की बात कर लो, we have that solute and solvent part in it. ठीक है, सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। अब एक एक करके हमने सॉल्यूशन के बारे में तो जानकारी ले लिया, अब बात करते हैं बेटा सॉल्यूट की और बात करते हैं सॉल्वेंट की। रेडी फॉर दैट? चलिए सबसे पहले मैं सॉल्वेंट की बात करूंगा। तो बड़े पुराने जमाने पहले की बात है और बहुत पुराने डेफिनेशंस आपने नाइन टेंथ में पढ़ रखा होगा, नहीं पढ़ रखा होगा तो मैं आपको दोबारा बता देता हूं कि आपने बचपन में क्या पढ़ा है कि जो ज्यादा होगा वो सॉल्वेंट होगा, यही पढ़ा है ना? गलत, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। गलत पढ़े हो बेटा आप कि अगर आप बोलते हो कि कोई ज्यादा क्वांटिटी में है तो वो सॉल्वेंट है, this definition is only 30% true, 70% ये गलत है। ठीक है, जैसे मान लो मैं लेता हूं 500 किलो पूरा, मान लो 500 किलो चीनी ले लेता हूं, ठीक है, और मैं ले लेता हूं 10 एम एल वाटर, ठीक है, जो आपका सॉल्यूशन बना है, बस इतना मैं बोल देता हूं कि जो आपका फाइनल सॉल्यूशन बना है वो लिक्विड है। अब अगर आप, अब मैं बोलता हूं सॉल्वेंट, सॉल्यूट पहचानो, तो बेटा आप बोलोगे कि सर ये ज्यादा है तो सॉल्वेंट, ये कम है तो सॉल्यूट, और ये गलत है। ठीक है ना, ये गलत है। आपने बचपन में जो पढ़ रखा है वो 30% ट्रू है, वो भी बताऊंगा कि कब 30% वो ट्रू होता है। अब सुनिएगा एक्चुअल में डेफिनेशन क्या है। सॉल्वेंट वो होता है जो लार्ज क्वांटिटी में होता है, ये तो आपने पढ़ ही रखा है, लेकिन जो मिसिंग आपने है वो मुझे सुधारना है कि it has the same physical state as that of the final solution. बेटा सबसे पहले अगर आपको सॉल्यूट सॉल्वेंट पहचानना है ना तो आप फाइनल सॉल्यूशन के पास जाइए। तो मैं दौड़ा दौड़ा फाइनल सॉल्यूशन के पास पहुंचा, पता चला कि इसका फिजिकल स्टेट तो लिक्विड है। इसका मतलब जो इसका फिजिकल स्टेट है सेम फिजिकल स्टेट सॉल्वेंट का भी होना चाहिए। अब यहां पे देख लो लिक्विड का, लिक्विड कौन है, तो भाई साहब मुझे दिख गया वाटर लिक्विड है, दैट मींस आंख बंद करके बोल दूंगा कि सॉल्वेंट है।
मैं दौड़ा दौड़ा सबसे पहले किसके पास जाऊंगा? फाइनल सॉल्यूशन के फिजिकल स्टेट के पास। और फाइनल सॉल्यूशन के फिजिकल स्टेट और रिएक्टेंट में जिसका फिजिकल स्टेट दोनों सेम हो उसको क्या बोलते हैं बेटा? सॉल्वेंट। बात समझ में आई क्या? ठीक है बेटा, यस, बात समझ में आई क्या? ठीक है बेटा, यहां तक समझ गया मैं। अब आते हैं इसको सॉल्वेंट यहां पे हमें पहचानने आ गया। Solvent actually decides the physical state of final solution. जो हमारा सॉल्वेंट है वो physical state of the final solution को डिसाइड करता है। सुनिए, पहचानते हैं एक एक करके, देखिएगा। Irrespective of the amount, amount के इररिस्पेक्टिव वाटर इज सॉल्वेंट। यहां पे शुगर को आप मान लो एक लाख केजी ले लो और वाटर को अगर आप पांच ग्राम भी लेते हो या पांच लीटर भी लेते हो या पांच मिलीलीटर भी लेते हो तो भी हमारा वाटर सॉल्वेंट होगा। क्यों? क्योंकि सॉल्वेंट की सबसे बेसिक कंडीशन ये होती है कि physical condition of the final solution should be same. यहां भी अगर आप जितना नंबर सोच सकते हो, टेन की पावर जितना लगा सकते हो उतना केजी ले लो और ये मात्र एक मिलीलीटर लो तो भी ये सॉल्वेंट होगा। ठीक है, क्योंकि physical state of the final solution पे सॉल्वेंट डिपेंड करता है। बिकॉज सेम फिजिकल स्टेट होना चाहिए सॉल्वेंट का, सेम फिजिकल स्टेट होना चाहिए as that of the final solution. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए अब आते हैं सॉल्यूशन में। सर सॉल्वेंट तो हो गया, आइए सॉल्यूट की चर्चा कर लेते हैं। सॉल्वेंट तो हो गया, आइए सॉल्यूट की भी चर्चा कर लेते हैं। सॉल्वेंट तो हो गया, आइए सॉल्यूट की भी चर्चा कर लेते हैं। सॉल्यूट वो है जो कम होगा, नहीं ये हमेशा सही नहीं है। अब देखना आपके पास दो ही तो चीज होंगे, या तो सॉल्यूट होगा या तो सॉल्वेंट होगा। जैसे ही सॉल्वेंट निकल गया तो बचा वाला सॉल्यूट हो जाएगा। फिर भी पढ़ लेते हैं, वो वाला कंपोनेंट जो कम है, लेसर क्वांटिटी में है, and physical state may be same और may not be same as that of the final solution. Solvent में क्या था कि फाइनल सॉल्यूशन का स्टेट सेम होना ही पड़ेगा, लेकिन सॉल्यूट में ऐसा जरूरी नहीं है बेटा। सॉल्यूट में हो भी सकता है सेम, नहीं भी हो सकता है सेम। मैंने देखा है ना भाई, यहां पे ये सॉल्यूट है, ये फाइनल स्टेट सेम नहीं है, हो भी सकता है सेम हो। जैसे मान लो मैंने क्या लिया, मैंने लिया इथेनॉल, जिसका आप सेवन करके क्लास में आ जाते हो कभी कभी, और ये इथेनॉल क्या है बेटा, मैंने ले लिया वाटर के साथ रिएक्शन। इथेनॉल भी लिक्विड है, यस, वाटर भी लिक्विड है, यस। जो सॉल्यूशन बनेगा, दो लिक्विड को मिलाने के बाद लिक्विड ही मिलेगा ना यार, यस, तो जो सॉल्यूशन हमारे पास बनेगा वो भी लिक्विड होगा। हाँ, अब बेटा तीनों की फिजिकल स्टेट सेम है, अब आपका वो काम चल जाएगा कि जो ज्यादा होगा वो सॉल्वेंट और जो कम होगा वो सॉल्यूट। वो जो ज्यादा होगा वो सॉल्वेंट, जो कम होगा वो सॉल्यूट। ये डेफिनेशन कब तक वैलिड है? जब तीनों की फिजिकल स्टेट सेम हो। अगर सॉलिड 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 हो, लिक्विड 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 हो, गैस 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 हो, तो फिर वो ज्यादा कम वाला काम कर जाएगा। लेकिन जो मैं अभी बता रहा हूं वो हमेशा काम करेगा, ठीक है ना बेटा। कि अब देखो, जैसे मान लो इथेनॉल मैं लेता हूं जिसका आप सेवन कर लेते हो, मान लो मैं आ, आ, मान लो मैं पटियाला पैक बना रहा हूं, तो जिसमें मान लो ये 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 80 एमएल है, थोड़ा ज्यादा ही हो गया बट ठीक है 80 एमएल हो गया। आप लोगों को तो आइडिया होगा ना, आप लोगों को तो रोज का है, है ना, ठीक है। और मान लो बेटा ये मैंने 20 एमएल मिलाया, तो कौन ज्यादा है? वो सॉल्वेंट होगा और ये सॉल्यूट होगा, सिंपल, ठीक है ना। यस, बहुत अच्छा। तो ये हो गया आपके पास सॉल्यूट और सॉल्वेंट की थोड़ी सी जानकारी। अब जैसे ये आपके सामने एक क्वेश्चन आता है, जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन आता है और ये क्वेश्चन है कि आइडेंटिफाई सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, पहचानना आना चाहिए। ध्यान रखें बेटा, ध्यान रखें, ये क्या है? ये फाइनल सॉल्यूशन कह रहा है लिक्विड है। ओहो बेटा, फाइनल सॉल्यूशन को इसने लिक्विड बोल दिया। अब सोचिए, जब फाइनल सॉल्यूशन हमारा लिक्विड है, फाइनल सॉल्यूशन का फिजिकल स्टेट हमें दे दिया, तो मुझे बताइए इसमें सॉल्यूट कौन है, सॉल्वेंट कौन है? सर जिसका फाइनल स्टेट का जो फिजिकल स्टेट है ना, वही सेम होना चाहिए सॉल्वेंट का। That means यहां पे वाटर इज द सॉल्वेंट मेरे दोस्त। ये जो वाटर है बेटा यहां पे, ये सॉल्वेंट होने वाला है, और जो शुगर है मेरे प्यारे दोस्त, जो शुगर है वो सॉल्यूट होने वाला है, जो शुगर है वो सॉल्यूट होने वाला है। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं है? हाँ भाई क्लियर है क्या? कोई दिक्कत नहीं है ना? यस, ये सेवन करके तो नहीं बैठे हो ना यार, ठीक हो ना? चलिए मान लीजिए पॉइंट नंबर टू लेते हैं। You have now 500 kg sugar and you have now 100 ml of water. What is the solute and the solvent if the final solution is the liquid solution? मेरे प्यारे दोस्त, क्या ये लिक्विड लिक्विड मैचिंग कर रहा है? तो क्या मैं यहां पे 100 ml वाटर को सॉल्वेंट बोल दूं? और irrespective of the amount, irrespective of the amount solute और सॉल्वेंट आप डिफाइन कर सकते हो। तो यहां पे जो 500 केजी शुगर है, क्या वो सॉल्यूट होगा, होके रहेगा? अरे बात समझ में नहीं आ रही है क्या? आ रही है, आ रही है, आ रही है, आ रही है। अगर बात समझ में आ रही है तो बोलिए हाँ, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं सर, ये जो सॉल्यूट है, ये जो सॉल्वेंट है, मेरे पास कोई भी अगर सॉल्यूशन बनाना है बेटा, मेरे पास अगर कोई भी सॉल्यूशन अगर बनाना है, मान लो इस बीकर में मैंने दे दनादन क्या कर दिया बेटा, यहां पे सॉल्यूशन बना दिया, ठीक है ना। मैंने इस बीकर के अंदर सॉल्यूशन बना दिया। आइए देख लेते हैं सॉल्यूशन बना के देख लेते हैं क्या, आइए देख लेते हैं सॉल्यूशन बना के, ठीक है ना। यस, इधर आओ, इधर आओ, बहको मत, बहको मत, इथेनॉल आपके लिए नहीं था, बहको मत, ठीक है ना। यस, अब यहां पे क्या है बेटा, सॉल्यूशन की बात करते हैं। और जब मैं इथेनॉल बोलता हूं तो आप लोग मेरी तरफ ऐसे उस नजरों से मत देखें, उससे मेरा कोई रिलेशन नहीं है, वो तो मैंने आपके लिए बताया है, ठीक है ना। आई बहुत पवित्र इंसान हूं मैं इन सब मामलों में, ठीक है। चलिए अब सॉल्यूशन के अंदर आते हैं। मेरे चरित्र पे सवाल खड़ा ना करें इस मामले में। यस बेटा साक्षी कुमारी, बिल्कुल it is more than sufficient मेरे दोस्त। <clears throat> चलिए एनसीईआरटी हाईलाइट बेटा कल होगा वो, ठीक है ना। चलिए यस, <laughs> कई लोग कह रहे हैं कि लवली से पिटोगे। अच्छा ठीक है, मतलब आपको सब कुछ ऐसे कैसे पता होता है, इतना एक्यूरेट आपको कैसे पता है? लेट मी नो कि आपको कैसे पता है इतना एक्यूरेट, है ना? हद हो गई। मैं आज प्लस ऊपर जो स्पेशल क्लास ले रहा था सुबह ऑर्गेनिक वाली, उसमें भी यही बच्चे बोल रहे सब, मतलब मेरे से ज्यादा तो तुम ही याद कर लेते हो, कुछ तो रहम करो इधर, एक बेटा नाम से ही खुश हो लेते हैं, थोड़ा तो रहम कर लो। चलो इधर आओ। हाँ ओके, सॉल्यूशन के अंदर मेरे प्यारे दोस्त आपके पास दो ही तो कंपोनेंट होगा, या तो इसमें सॉल्यूट डाला होगा या तो इसमें आपने सॉल्वेंट डाला होगा। हाँ बेटा, इसके अलावा तो और कुछ नहीं ना डाला होगा। चलो तो बेटा सॉल्यूशन बनाने के लिए सॉल्यूट और सॉल्वेंट की रिक्वायरमेंट होती है, दो ही चीज मिलके तो सॉल्यूशन बनता है। चलिए अब law of conservation of mass कितने लोगों ने जाना है भाई? ये तो ये तो आ, मतलब आज जो बच्चा जन्म लिया होगा शायद उसको भी पूछ लिया जाए तो वो भी रोते रोते बता देगा। Law of conservation of mass ये कहता है कि mass of reactant is equal to mass of product, mass can neither be created nor be destroyed. चलिए अब यहां पे आइए, जो हमारा सॉल्यूशन है वो किन चीजों से मिलकर बना है? सॉल्यूट और सॉल्वेंट। तो जो सॉल्यूशन का मास होगा वो इन्हीं की वजह से तो होगा। भाई आपके केमिस्ट्री में मार्क्स आते हैं 180 आउट ऑफ 180, तो किसकी वजह से होगा? All credit goes to me, thank me later. Obviously आपकी मेहनत थोड़ी ना थी, वो तो सब मेरा मेरा है, वो क्रेडिट मेरा है। तो बेटा ये जो सॉल्यूशन बना वो किसकी वजह से बना है? सॉल्यूट और सॉल्वेंट। तो all credit goes to solute and solvent. तो जो भी सॉल्यूशन का मास होगा वो इन्हीं की वजह से तो आया होगा। तो weight of solution is equal to weight of solute plus weight of solvent. ठीक है, अब ये तो law of conservation of mass से आप बता सकते हो, ये तो कंजर्वेशन ऑफ मास से आप बता सकते हो। यस सर। अब आते हैं कि सर मोल फ्रैक्शन भी आपने कभी ना कभी थोड़ा यूज किया ही होगा। मोल फ्रैक्शन का भी इस्तेमाल किया था जब हम मोल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे। सुनोगे बेटा, सुनोगे, यहां पे मोल कॉन्सेप्ट जब पढ़ रहे थे तो मैं मोल फ्रैक्शन आपको डिस्कस कर रहा था। सुनिए, जो मेरा सॉल्यूट है, जो मेरा सॉल्वेंट है, जो मेरा सॉल्यूट है, जो मेरा सॉल्वेंट है, इन दोनों के मिलने से ही तो सॉल्यूशन बना है। अच्छा, टोटल मोल फ्रैक्शन कितना होता है बेटा? टोटल फ्रैक्शन की वैल्यू कितनी होती है? मैक्सिमम फ्रैक्शन वन ही तो हो सकता है यार, maximum value of the fraction one ही तो हो सकता है। यस, तो बेटा अगर मैं मोल फ्रैक्शन बात करूं सॉल्वेंट का, अगर मैं मोल फ्रैक्शन को एक्स से डिनोट करते हैं, मोल फ्रैक्शन बात करूं सॉल्यूट का, तो ये किसके बराबर होगा? Total mole fraction of the solution के ही तो बराबर होगा। और टोटल फ्रैक्शन की वैल्यू तो वन होती है ना यार। That means moles of mole fraction of solute, mole fraction of solvent क्या हो जाएगा बेटा? वन। वही तो लिखा हुआ।
रटना मना है दोस्त, फील करो इन चीजों को। नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्त सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। अगर आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन में लिक्विड सॉल्यूशन लिखा है, अगर आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन में लिक्विड सॉल्यूशन लिखा है, तो न्यूमेरिकल के अंदर लिक्विड में सॉल्वेंट आप अपने आप एज्यूम कर लोगे कि वो लिक्विड सॉल्वेंट है, बिकॉज फाइनल सॉल्यूशन का फिजिकल स्टेट लिक्विड दिख रहा है, तो सॉल्वेंट को होना पड़ेगा लिक्विड। और सॉल्यूट तो कुछ भी हो सकता है, सॉल्यूट लिक्विड भी हो सकता है, सॉल्यूट सॉलिड भी हो सकता है, सॉल्यूट गैस भी हो सकता है। सॉल्यूट पे कोई वो नहीं है, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। उसी तरह अगर मान लीजिए आपको बोला जाए न्यूमेरिकल के अंदर कि मेरे पास एक्वस सॉल्यूशन है, तो बेटा एक्वस सॉल्यूशन किससे बना होता है? पानी डालने के बाद ही तो बना है, डाइल्यूट करने के बाद ही तो एक्वस सॉल्यूशन बना होगा। तो पानी ही डाला है ना बेटा, सॉल्वेंट क्या है बेटा? पानी, क्योंकि एक्वस सॉल्यूशन में जो सॉल्वेंट होता है वो लिक्विड होता है, और सॉल्यूट कुछ भी हो सकता है, solid liquid gas, that doesn't matter. चलिए नेक्स्ट, अब आते हैं बेटा vapour pressure of the liquid solution के ऊपर। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है यहां से, ठीक है ना। और वेपर प्रेशर पढ़ने के बाद मैं आपको लेके जाऊंगा कहां पे, क्लॉसियस, आ, उस पे रिलेशन के ऊपर, क्लॉसियस इक्वेशन या फिर क्लॉसियस रिलेशन बोल दीजिए, और वो थोड़ा सा डिफिकल्ट सा नाम है, तो क्लॉसियस रिलेशन आपको बताऊंगा मैं इसके बाद। अच्छा है, उससे न्यूमेरिकल आते हैं। अब समझते हैं कि सर वेपर प्रेशर क्या होता है। सब लोग गौर से सुनेंगे मेरी बात को पांच मिनट तक, ठीक है, पांच मिनट तक बेटा गौर, गौर से सुनोगे। और निकेश जैन ने बहुत सही पकड़ा है, बहुत सही पकड़े हैं दोस्त, ये मैनोमीटर है, बहुत ही सही पकड़े हैं बेटा, मैनोमीटर है। इसकी कहानी कहीं और सुन रखी है क्या, मैनोमीटर की कहानी थोड़ी बहुत सुना रखी है एक और चैप्टर के अंदर, है ना, है ना। ओके ओके, चलिए तो मैनोमीटर के अंदर एक और कहानी है, उसको भी सुन लेते हैं, ठीक है, सुनिएगा। ये हमारा मैनोमीटर है। अब मैनोमीटर में ये जो यहां पे इस बॉक्स के अंदर, इस कंटेनर के अंदर जो भरा हुआ है ना, वो बेटा एक वोलाटाइल लिक्विड है। क्या है बेटा? एक वोलाटाइल लिक्विड है, ठीक है। ये मैनोमीटर में ये मेरा कंटेनर है, इस कंटेनर से यहां पे वो लगा हुआ है, एक होल है, इस कंटेनर से मेरा ये एक यू ट्यूब लगा हुआ है, जिस पे आप लेक्चर देख रहे हैं वो वाला नहीं, एक यू शेप्ड ट्यूब लगा हुआ है, ठीक है सर। अच्छा, तो इसमें वोलाटाइल लिक्विड है। अच्छा, वोलाटाइल लिक्विड ही क्यों है, ये भी डिस्कशन करेंगे। तो वोलाटाइल लिक्विड है और यहां पे ये जो यू ट्यूब है, इस यू ट्यूब में क्या डाला हुआ है दोस्त? इस यू ट्यूब में मरकरी डाला हुआ है। इस यू ट्यूब में मैंने मरकरी डाल रखा है। तो इनिशियली यहां पे क्या है, मैंने एक नोजल लगाया हुआ है, यहां पे मैंने एक नोजल लगाया हुआ है, ठीक है ना, नोजल, एक स्टॉपर लगाया हुआ है, ठीक है। जब तक स्टॉपर लगा है तो इनिशियली मरकरी के ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं लग रहा है। दैट मींस, अच्छा यहां से भी ढका हुआ है, ठीक है ना, यहां से भी ढका हुआ है। दैट मींस ये दोनों लेवल ऑफ द मरकरी दोनों सेम थे।
देख लेना। इनिशियली क्या था मेरे पास, यहां पे वोलाटाइल लिक्विड फील्ड है। पहली चीज तो यह है कि सर मैनोमीटर के अंदर जो कंटेनर है उस कंटेनर के हमने वोलाटाइल लिक्विड भरा हुआ है। दूसरी बात सुनना गौर से, दूसरी बात प्यारे दोस्त, इनिशियली शुरुआत के अंदर इनिशियली जो मरकरी कॉलम है, इनिशियली जो हमारा मरकरी कॉलम है, in both the tubes are equal. जब तक स्टॉपर लगा हुआ है तो इनिशियली जो मरकरी कॉलम है दोनों ट्यूब्स में वो इक्वल इक्वल है। लेकिन बेटा मैंने क्या किया, यहां से खटाक से नोजल निकाल दिया। सुनिएगा, लेकिन बेटा मैंने क्या किया, यहां से खटाक से नोजल निकाल दिया। अच्छा, तो नोजल निकालने से क्या हुआ, नोजल निकाल दिए और चले गए कहीं घूमने, मान लो किसी से मिलने चला गया, ठीक है। अब नोजल निकालने के बाद एक घंटे के लिए कहीं मिलने चला गया और फिर एक घंटे बाद आया तो याद आया कि यार वो नोजल निकाला था, चलो देख लेते हैं। जब एक घंटे बाद इनिशियली दोनों ट्यूब्स में मरकरी का कॉलम इक्वल है, इनिशियली दोनों ट्यूब्स में मरकरी का कॉलम इक्वल है। अब क्या हुआ, जब थोड़ी देर बाद हम आए, जब थोड़ी देर बाद मैं आया किसी से मिलने के बाद, तो यहां पे किसी से मिलने के बाद जब मैं आया तो बेटा यहां पे ऐसा पाया, किसी से मिलने के बाद जब मैं यहां पे आया तो ऐसा पाया कि मेरे प्यारे दोस्त जो मरकरी की जो लेवल्स है ना, मरकरी की जो लेवल्स है ना, उनमें एच हाइट का डिफरेंस आ चुका है। सुनिएगा, जब तक नोजल लगा हुआ है तब तक तो इक्वल हाइट है, जैसे ही नोजल हटा लिया भाई साहब प्रेशर का डिफरेंस आ गया। Mercury H right H height rise किया मतलब प्रेशर का डिफरेंस आ गया। ओ, कुछ तो गड़बड़ है बेटा, कुछ तो गड़बड़ है, है ना। ये कुछ तो यहां पे हुआ है जिसकी वजह से यहां पे हाइट का डिफरेंस आ गया या फिर प्रेशर डेवलप हुआ है। क्या है ऐसा? तो सुनिएगा, आफ्टर सम टाइम जब मैं किसी से मिल, मिलने गया था, आफ्टर सम टाइम यहां पे क्या पाया गया, difference in height of mercury column is seen. बेटा ये मरकरी कॉलम में डिफरेंस, पहले दोनों बराबर थे, अब डिफरेंस आ गया। ओहो, मजा ही आ गया होगा भाई साहब, डिफरेंस आ गया। अब लोग इसके पीछे पड़ गए, आपके जैसे कोई साइंटिफिक प्रवृत्ति के लोग हैं वो इसके पीछे पड़ गए कि भाई बता दो ऐसा क्या हुआ इस नोजल में, क्या कमाल है कि भाई साहब पहले लगा दो तो इक्वल हो रहा है और हटा दो तो भाई साहब डिफरेंस आ जा रहा है, प्रेशर आ जा रहा है। तो सुनिएगा, हमने क्या भरा है कंटेनर में, एक बार बोल सकते हैं क्या हमने क्या भरा है कंटेनर में, एक बार कमेंट्स में बता सकते हो क्या? अरे सर हमने तो वोलाटाइल लिक्विड भरा है, हमने तो वोलाटाइल लिक्विड फिल किया है। अच्छा, वोलाटाइल लिक्विड क्या होता है सर? ये फटाफट वेपर में थोड़ा सा भी सराउंडिंग के टेम्परेचर मिलते ही ये वोलाटाइल लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट होगा। सराउंडिंग का टेम्परेचर मिलते ही, या फिर वो भी टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये वोलाटाइल लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट होगा। अरे वाह, अरे वाह, बहुत अच्छा।
है जी, है जी, ठीक है। ये वोलाटाइल लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट होगा और जैसे ही जैसे ही नोजल हटाया भाई साहब, ये वेपर प्रेशर लगाया और प्रेशर लगाने की वजह से डिफरेंस आया। मोटे मोटे तौर पे ये समझिएगा है कि भाई साहब जैसे ही इसमें वेपर बना, वेपर का अपना प्रेशर होगा और वही वेपर प्रेशर की हम बात कर रहे हैं, उसको और डिटेल में समझेंगे। ये जैसे ही नोजल हटाया, ये वेपर अपना प्रेशर लगाया होगा, डिफरेंस क्रिएट हुआ होगा। चलो अब आओ, यहां पे क्या है बेटा, यहां पे क्या हुआ है, vapours of volatile liquid is formed. ये जो वोलेटाइल लिक्विड है उसका वेपर फॉर्म हुआ है और उसी वेपर के चलते यहां पे प्रेशर का डिफरेंस आया है। अरे बोलो हाँ, बात समझ में आई तो चलो और सोच लेते हैं। सॉरी, हम्म, चलिए तो यहां पढ़ते हैं बेटा, यहां पढ़ते हैं vapours of the volatile. Actually AC चल रहा है, मुझे लग रहा है कि यही थोड़ा सा ना, चलो कोई नहीं, यहां आते हैं। हाँ हाँ चलिए आगे यहां पे आते हैं बेटा, vapours of the volatile liquid and pressure difference यहां पे सीन है। चलो, organic chemistry स्पेशल क्लास पे होती है क्या? हाँ, organic chemistry स्पेशल क्लास पे होती है, वो हम देख लेंगे आपको। चलिए इधर आते हैं, तो vapours of the volatile liquid form होता है। अब क्या होता है सुनिएगा, यहां पे vapours of the volatile liquid यहां पे फॉर्म होते हैं और ये जो वेपर्स है ना, यहां से बेटा ये इवापोरेट हो रहे हैं, यहां से इवापोरेट हो रहा है और वेपर में कन्वर्ट हो रहा है ना। वोलेटाइल लिक्विड यहां से इवापोरेट हो रहा है, वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। और होता क्या है कि यार ये जो वेपर्स बने हैं ना, वो भी वॉल से टकराएगा। ये वेपर्स जो बने हैं वो भी अपने वॉल से टकराएगा और वॉल से टकराने के बाद उनका भी प्रेशर कम होता है और कम होके वापस वो लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं। क्या बोला मैंने? लिक्विड पहले वेपर में कन्वर्ट हुआ और वेपर फिर लिक्विड में ही कन्वर्ट होता है। एक टाइम के बाद पहले तो पूरा पूरा वेपराइजेशन होगा, पूरा पूरा वेपर में कन्वर्ट होगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि बहुत सारे वेपर यहां पे बन जाएंगे। अब बहुत सारे वेपर्स टकराएंगे और टकराने की वजह से वॉल से टकराएंगे, प्रेशर कम होगा, तो वो भी क्या होंगे, लिक्विड में कन्वर्ट होंगे। समझिएगा थोड़ा सा। चूंकि यहां पे जो वेसल है, अगर मान लो ये ओपन होता, अगर मान लो ये ओपन कंटेनर होता तो क्या होता, सारा सारा वोलेटाइल लिक्विड बाहर निकल जाता, पता भी नहीं लगता आपको कहां गया। लेकिन चूंकि ये वेसल क्लोज्ड है, चूंकि मैनोमीटर में हमने क्या वेसल क्लोज लिया गया है, तो क्या होगा, ये जो वेपर के मॉलिक्यूल है क्या ये टकराएंगे? तो वेपर के मॉलिक्यूल क्या कोलाइड करेंगे किससे, वॉल्स ऑफ द कंटेनर से, और टकराने के बाद ये वापस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है ना, टकराने के बाद कंडेंसेशन होगा, प्रेशर कम होगा, टेम्परेचर कम होगा और वहां पे लिक्विड में वापस कन्वर्ट होंगे। तो दो चीजें हुई हैं बेटा, ये जो वोलेटाइल लिक्विड है पहले वेपर में कन्वर्ट हुआ और फिर वापस वो लिक्विड में कन्वर्ट हुआ है।
आइए, हुआ क्या है, rate of vaporization is equal to rate of condensation. Equilibrium आ जाएगा इनमें, एक तरफ से तो वेपराइजेशन हो रहा है और एक तरफ से कंडेंसेशन हो रहा है, एक तरफ से वेपराइज हो रहा है और एक तरफ से बेटा वापस कंडेंस भी हो रहा है। तो वेपराइजेशन और कंडेंसेशन दोनों हो रहा है, एक टाइम पे ये दोनों बराबर हो जाएंगे और इसी को बोलते हैं इक्विलिब्रियम। ठीक है, और इक्विलिब्रियम पर जो प्रेशर लगता है उसी को बोलते हैं वेपर प्रेशर। क्या समझ में आया? क्या समझ में आया? एक इक्विलिब्रियम पर जो प्रेशर लगता है उसी को बोलते हैं vapour pressure. At equilibrium this pressure is called vapour pressure. एक बार और समझाऊं क्या? एक बार और समझाऊं क्या? सुनिएगा, एक बार और समझाता हूं। हमारे पास बेटा क्या है? मैनोमीटर। हमारे पास क्या है बेटा? मैनोमीटर। ठीक है, हमारे पास मैनोमीटर है। इसमें हमने क्या किया बेटा? वोलाटाइल लिक्विड फिल कर दिया। बहुत अच्छा, वोलाटाइल लिक्विड फिल किया तो क्या होगा सर? पहले इनिशियली ये जो इनिशियली दोनों में मरकरी कॉलम सेम थे, जब तक यहां नोजल लगा हुआ था इनिशियली जो मरकरी कॉलम थे वो सेम थे, इनिशियली मरकरी कॉलम दोनों में सेम थे। जैसे ही नोजल हटाया तो यहां पे क्या हुआ होगा सर? चूंकि वोलाटाइल लिक्विड है तो वेपर्स बने होंगे बेटा, वोलाटाइल लिक्विड है तो वेपर बना होगा, आप इतना तो इत्तेफाक रखते हो। अगर वोलाटाइल लिक्विड है, वेपर बना है, तो प्यारे मेरे दोस्त, प्यारे प्यारे मेरे दोस्त, ये जो वेपर है ये वापस कंडेंस होगा क्या? अगर ओपन वेसल होता तो, तो वापस उड़ जाता, लेकिन चूंकि क्लोज कंटेनर है इसलिए वॉल से टकराएगा और वॉल से टकराने के बाद कंडेंस होगा। तो बेटा दो चीज हुआ यहां पे। पहला चीज क्या हुआ है सर, यहां पे वेपर का फॉर्मेशन हुआ है जिसको बोलते हैं वेपराइजेशन, और दूसरा चीज यहां पे बना है कि वॉल से टकराने के बाद वापस लिक्विड में कन्वर्ट हुआ है, दैट मींस कंडेंसेशन। एक तो लिक्विड वापस वेपर बन रहा है, वेपर से वापस लिक्विड बन रहा है। हुआ क्या? यस, वेपराइजेशन का मतलब बेटा लिक्विड से वेपर का बनना, और जो कंडेंसेशन है वो क्या है बेटा? वेपर से लिक्विड का बनना। हाँ जी गधेड़ो, बात समझ में आई क्या? एक टाइम ऐसा आएगा बेटा, ये भी कन्वर्ट हो रहा है, ये ऊपर से नीचे भी आ रहा है, नीचे से ऊपर जा रहा है, ऊपर से नीचे आ रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा जिसको बोला जाता है इक्विलिब्रियम। अपना टाइम आएगा तो बेटा इसका भी टाइम आएगा। ये क्या बोलेगा कि जो हमारा वेपराइजेशन का रेट है, जो हमारा वेपराइजेशन का रेट है, जो हमारा वेपराइजेशन का रेट है, वही रेट मेरा कंडेंसेशन का भी है। जैसे ही वो टाइम आया, इसको बोलता मेरा इक्विलिब्रियम आ चुका है। भाई साहब वो इक्विलिब्रियम पर ही जो प्रेशर लगता है, वो इस इक्विलिब्रियम पर ही जो प्रेशर लगता है उसी को वेपर प्रेशर बोलते हैं। इस इक्विलिब्रियम पर ही बेटा जो प्रेशर लगता है उसी को, बेटा समझ में आया क्या? हेलो हेलो, अरे सो गए क्या? नहीं ना।
अपना टाइम आएगा, इक्विलिब्रियम का भी टाइम आएगा। तो बेटा इसी को हम वेपर प्रेशर बोलते हैं। अब आते हैं उसी वेपर प्रेशर की कुछ और शानदार बात। अब दो चीज और आपको मैं डिस्कस करूंगा जिसमें मैक्सिमम लोगों को कंफ्यूजन यहां होगी। एक होता है बेटा वेपराइजेशन और दूसरा होता है वो टर्म इवापोरेशन। आपको क्या लगता है दोनों सेम है ना? इसको मत देखो, पहले बोलो इवापोरेशन और वेपराइजेशन दोनों सेम है ना? आपको क्या लगता है? है ना, है ना, सेम है ना बेटा? Don't apply your mind, apply your घुटना, then it will be good, because your mind is in घुटना, राइट? यस। सुनिए बेटा, क्या बात है, जो वेपराइजेशन है it occurs above boiling point, boiling point के ऊपर रहता है वेपराइजेशन, और जो हमारा इवापोरेशन है it occurs below boiling point. सुनना प्यारे दोस्त, बहुत अच्छा चीज है, सुनो कि जो वेपराइजेशन है वो बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर होता है और जो इवापोरेशन है वो बॉइलिंग पॉइंट के नीचे होता है। अब हम एक एक करके एक्चुअली समझते हैं वेपराइजेशन और इवापोरेशन। वेपराइजेशन समझ आया कि वेपर का कन्वर्जन इज वेपराइजेशन एक तरह से, ठीक है, लेकिन वो बॉइलिंग पॉइंट से ऊपर होता है, अबव बॉइलिंग पॉइंट। लेकिन जो हमारा इवापोरेशन है वो बिलो बॉइलिंग पॉइंट होगा। अभी मैं समझाता हूं ना, टेंशन क्यों लेता हूं, समझाता हूं, पूरी डिटेल में जाता हूं। आइए, अब एक्चुअली में, अब एक्चुअली में मैं आपको एक, एक कंटेनर लेता हूं, ठीक है। कंटेनर दिख गया सब लोगों को बेटा? इस कंटेनर में मैं लिक्विड मॉलिक्यूल ले रहा हूं, ऐसा मान लो यहां तक लिक्विड भरा पड़ा है। अब लिक्विड की मैं बात करता हूं सरफेस मॉलिक्यूल की। बेटा सरफेस मॉलिक्यूल दिख रहा है क्या? Yes sir. और एक मॉलिक्यूल में ले लेता हूं जो बीचों बीच होगा, जो बीचों बीच होगा, ठीक है ना। एक मॉलिक्यूल ले लेता हूं बीचों बीच, जिसको मैं बोलता हूं बल्क मॉलिक्यूल, जो बीचों बीच है। बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, उसमें से मैं दो कैटेगरी के मॉलिक्यूल लिया हूं, एक जो बीचों बीच है और एक जो सरफेस पे है। अब जो बल्क मॉलिक्यूल है, सुनना बेटा, अब जो ये बल्क मॉलिक्यूल है भाई साहब, इस पर तो ऊपर से भी फोर्स लग रहा है, इस पर तो नीचे से भी फोर्स लग रहा है, इस पर तो लेफ्ट से भी फोर्स लग रहा है, इस पर तो राइट से भी फोर्स लग रहा है, इस पे तो डायगोनल इधर भी फोर्स लग रहा है, and so on and so on and so on. अरे लग रहा नहीं लग रहा सर? इसके इधर भी मॉलिक्यूल होगा, वो इधर फोर्स लगा रहा है, इसके राइट में भी मॉलिक्यूल होगा, वो उधर फोर्स लगा रहा है, इसके ऊपर भी मॉलिक्यूल होगा, वो ऊपर फोर्स लगा रहा है, इसके नीचे भी मॉलिक्यूल होगा, वो नीचे फोर्स। कहने का मतलब है जो मेरा बल्क मॉलिक्यूल है उस पर F net is equal to zero, अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा। जो मेरा बल्क वाला, बल्क वाला मॉलिक्यूल है उस पर F net is equal to zero, अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा। ऊपर का फोर्स नीचे का फोर्स बराबर कैंसिल आउट, लेफ्ट का फोर्स राइट का फोर्स बराबर कैंसिल आउट, डायगोनल का फोर्स इधर का फोर्स बराबर कैंसिल आउट। अरे हाँ, तो इसका मतलब मैंने कह रहा हूं कि मैं आपको बताता हूं कि अब मैं क्या डिस्कस करने वाला हूं एक बल्क मॉलिक्यूल के बारे में, और मैं क्या डिस्कस करने वाला हूं सरफेस मॉलिक्यूल के बारे में। तो जो हमारा बल्क मॉलिक्यूल है, क्या इस पे मैं बोल दूं कि बल्क मॉलिक्यूल पे जो नेट फोर्स है वो तो जीरो है? अरे नहीं है क्या? अरे नहीं है क्या? अरे है ना, बिल्कुल बात मानते हो कि नहीं? चलो, अब आ जाओ, अब सरफेस की बात कर लेता हूं, सरफेस वाले की बात कर, जो एकदम ऊपर है, यहीं तक पानी भरा हुआ है, ठीक है ना बेटा, यहीं तक पानी भरा हुआ है, this is the last point. अब क्या होगा बेटा? बेटा इसको नीचे खींचने वाले तो हैं, इसको कोई तो है जो पीछे बुला रहा है, इसको कोई तो है जो लेफ्ट में बुला रहा है कि चलो हवेली पर, बेटा इसको कोई तो है जो राइट में बुला रहा है, बोल रहा है कि चलो बेटा हवेली पर, लेकिन इसको ऊपर से कोई इंतजार ही कर रहा है, इसको ऊपर से कोई नहीं बुला रहा है। तो कहने का मतलब लेफ्ट वाला राइट वाले को तो कैंसिल कर दिया फोर्स, ये सब कैंसिल करेगा, बट मेरे प्यारे दोस्त जो ऊपर वाला फोर्स ना होने की वजह से क्या मैं बोल दूं कि जो सरफेस मॉलिक्यूल है वहां पे एफ नेट जीरो नहीं होगा। जो बल्क मॉलिक्यूल है उस पे तो एफ नेट जीरो था, जो हमारा सरफेस मॉलिक्यूल है उस पे तो एफ नेट कभी जीरो हुआ ही नहीं ना, ये तो कभी हवेली पे जा ही नहीं पाया, ये तो चारों तरफ घूम के आया बेटा, एफ नेट जीरो करके आया। बात समझना, ये जो सरफेस का मॉलिक्यूल है जो किनारे पे रहते हैं ना बेटा, किनारे वाले हमेशा बेटा ठगे जाते हैं, बात समझ रहे हो। तो सरफेस मॉलिक्यूल पे नेट फोर्स जीरो नहीं है। अच्छा अच्छा, इसका मतलब जो हमारा सरफेस का मॉलिक्यूल है वो कहीं ना कहीं अनस्टेबल तो है भाई साहब, कहीं ना कहीं उसमें कुछ ना कुछ कर गुजरने की क्षमता है। मतलब कहने का मतलब ये कह रहा है कि कुछ भी करके मुझे एफ नेट जीरो करना है। देखना, इसको अगर मौका मिले तो ये ऊपर भागने की, ऊपर कुछ खोजने की कोशिश करेगा ना, क्योंकि इसको एफ नेट जीरो करना है। बस यही पॉइंट दिमाग रखना, इसको अगर मौका मिले तो ये ऊपर की तरफ कुछ करने की कोशिश करेगा, क्यों? इसको एफ नेट जीरो करना है। आइए आइए समझते हैं, इवापोरेशन की बात करते हैं। अब सुनिएगा, इवापोरेशन की बात करते हैं। ये जो मेरे पास, ये जो मेरे पास मैंने वापस बीकर बनाया और ये वापस सरफेस मॉलिक्यूल की चर्चा करता है। बेटा बल्क मॉलिक्यूल कुछ नहीं करेगा, बल्क वाले पे तो एफ नेट जीरो है, निश्चिंत से बैठा है, स्टेबल हो गया। लेकिन जो मेरा सरफेस मॉलिक्यूल है उसमें अभी खलबली जगी पड़ी है, खली बली नहीं बेटा, खलबली, खलबली उसमें जगी पड़ी, क्या है कि क्या है कि उसका एफ फोर्स एफ नेट जीरो नहीं है। अच्छा, इसका अगर एफ नेट जीरो नहीं है तो सुनिएगा क्या होगा। यार आप सब लोगों को पता है कि लिक्विड मॉलिक्यूल्स के अंदर वो होता है, लिक्विड मॉलिक्यूल्स दूर दूर होते हैं, सॉलिड से तो दूर दूर होते हैं। चलो, इसका मतलब ये आपस में कोलिजन भी करेंगे, घूमेंगे भी, एक दूसरे से कोलाइड भी करेंगे। अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा, यस। तो इसका मतलब जो लिक्विड मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से कोलाइड भी करेंगे, है ना, क्योंकि मूवमेंट करेंगे तो कोलिजन होगा। अच्छा, अगर आप टकराओगे तो आप में कुछ ना कुछ अंदर है, अंदर कुछ ना कुछ एनर्जी फील होगा क्या? मान लो आप दौड़ रहे हो, दौड़ रहे हो, कॉरिडोर है आपके कॉलेज या स्कूल के, स्कूल का, आप तो कॉलेज का, हम बड़े लोग हैं, हम तो कॉलेज में जाके आए हैं, लेकिन हम टकराए नहीं है, पहले ही बता देता हूं। हाँ, तो मान लो आपके स्कूल का कॉरिडोर है और आप बहाना कर रहे हो कि पढ़ रहा हूं पढ़ रहा हूं पढ़ रहा हूं, क्योंकि आपको उधर से कोई आता हुआ दिख रहा है, आपको जबरदस्ती टकराना है, तो आप ऐसे एकदम यूं करके पढ़ रहे हो कि भाई कुछ तो मैं देख रहा हूं देख रहा हूं, और वो अगर उधर जा रहे हैं तो आप भी उधर ही जा रहे हो ऐसे करके। मतलब कहने का मतलब ऐसा तो होता है बचपने में, कर भी सकते हो, करना मत। हो सकता है कि इधर से ये ये हो सकता है बिना कॉस्मेटिक के रेड हो जाए, ये भी हो सकता है, तो इट डिपेंड्स, ठीक है ना। यस, तो मैंने आपको क्या समझाया कि भाई साहब लिक्विड मॉलिक्यूल्स भी आपस में टकराते हैं, ये तो दुनिया का नियम है, टकराना तो पड़ेगा तभी जाके स्टेबिलिटी की खोज होगी। तो बेटा टकराना तो पड़ेगा मेरे दोस्त। अब भाई साहब टकराना जब पड़ेगा तो देखिएगा यहां पे क्या होगा कि लिक्विड मॉलिक्यूल भी कोलाइड करते हैं एक दूसरे से, आपको भी एक दूसरे से ही करना होता है। चलिए, अब जैसे ही ये टकराएगा तो बेटा टकराने से क्या होगा, मूवमेंट हो, कुछ हिलेगा डुलेगा, मतलब आप कहीं तो टकराओगे तो इधर ऐसे वैसे होगे ना। अगर मूवमेंट आएगा तो काइनेटिक एनर्जी आएगा क्या? भाई साहब मैं समझाना चाह रहा हूं, गलत ले रहे हो आप। एक्सपीरियंस इज ऑल थिंग्स। अच्छा, बहुत बढ़िया, ओके <laughs> बहुत अमेजिंग। चलिए अमेजिंग अमेजिंग, चलिए इधर आइए वापस। आप लोग क्या दिक्कत क्या है, आप लोग भटक जाते हो बहुत जल्दी। बेटा जितना जल्दी भटको उतनी जल्दी वापस आ जाओ कंटेंट पे, ठीक है। चलो इधर आओ। सर इतना एक्सपीरियंस कैसे? ओके, जादू, नाम तो देखो, जादू, शर्मा जी का लड़का। <laughs> ओके ठीक है, आइए इधर आइए, इधर आइए, वापस आइए। बेटा क्या होता है कि लिक्विड मॉलिक्यूल्स कोलाइड करते हैं, similarly like gas molecule, gas molecule भी कोलाइड करता है तो ये भी कोलाइड करता है, और कोलाइड करेगा तो भाई साहब मूवमेंट होगा, मूवमेंट होगा तो भाई साहब काइनेटिक एनर्जी तो आएगा उसके अंदर। हाँ, अब सुनिएगा, ये सर यहां पे क्या हुआ है, ये कोलाइड किया है और कोलाइड करने से इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी आ गया है। प्यारे प्यारे दोस्तों, ये जब कोलाइड किया है तो इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी आ गया है। अब क्या होगा कि अगर आपके अंदर एनर्जी भर दूं, आपके अंदर मैं रॉकेट वाली एनर्जी भर दूं तो आप क्या उड़ने लगोगे? सिमिलरली इसके पास भी बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होने लगती है, और काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होने की वजह से ये यहां के अट्रैक्शन, यहां के अट्रैक्शन को ओवरकम करके बाहर निकला। क्या हुआ, क्या हुआ सर? काइनेटिक एनर्जी बढ़ गया। अब एनर्जी बढ़ गया तो भाई साहब ऊपर जाएगा। आपने पढ़ा है ना, इलेक्ट्रॉन की एक्साइटेड स्टेट चली जाती है। सिमिलरली लिक्विड मॉलिक्यूल है, इसका भी एनर्जी ज्यादा हो गया, तो एनर्जी ज्यादा हो गया तो बगल अगल वाले, अब मान लो आपके आपके दोस्त के पचास नंबर आ रहे हैं, आपके हंड्रेड परसेंटाइल आ रहे हैं, आपके मान लो एक सौ अस्सी अपॉन एक सौ अस्सी आ रहे हैं केमिस्ट्री में, और दोस्त के पचास आ रहे हैं, तो क्या आप उनके साथ रहोगे? नहीं, अभी भगोगे कहीं दूर, कहां? जिसके एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी आ रहे हैं उसके पास रहोगे, ठीक है ना। तो इसके भी एनर्जी बढ़ गई तो ये भी दूर भाग गया।
दूर का मतलब बेटा देखो, लिक्विड का मॉलिक्यूल बाहर आ चुका है, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। लिक्विड का मॉलिक्यूल सरफेस से बाहर आ रहा है। बल्क वाले मॉलिक्यूल का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो तो स्टेबल है, लेकिन मेरा सरफेस का मॉलिक्यूल पे एफिनिटी जीरो नहीं था, इस वजह से वो अनस्टेबल था, इस वजह से वो क्या करेगा दोस्त, काइनेटिक एनर्जी बढ़ने की वजह से वो बाहर आ गया, ठीक है, और बाहर आ गया तो इसी को कहते हैं वेपराइजेशन। सुनिएगा ये कह रहा है, सुनिएगा क्या कह रहा है, due to increase kinetic energy. आपको समझ आया इंक्रीज कैसे हुआ काइनेटिक एनर्जी? क्योंकि ये भी किसी से टकराया होगा। मतलब आपको अगर एनर्जी हाई करनी है, अगर आपको भी कहीं बाहर निकलना है, कहीं दूर लेके चले जाना है, तो आपको भी टकराना होगा। तो टकराने से काइनेटिक एनर्जी बढ़ गया, और भाई साहब काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से क्या होगा, ये यहां के मोह माया से मुक्त हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। That means molecule breaks and goes upward. यहां से मॉलिक्यूल अपना अट्रैक्शन फ्री करता है और ऊपर भाग जाता है, क्योंकि इसकी एनर्जी बढ़ गई, ठीक है। अब सुनिएगा यहां पे जो कहानी कह रहा हूं, due to kinetic energy in liquid molecule, kinetic energy आ गया लिक्विड मॉलिक्यूल में, यस। जो सरफेस का मॉलिक्यूल है, ध्यान रखें बल्क का कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, लेकिन जो सरफेस मॉलिक्यूल है वो ब्रेक कर जाएगा। क्या? Attraction force. Surface molecule attraction force break कर जाएगा and it get converted to vapours. अरे हां ना बोलना पड़ेगा, आ गया बेटा, यस। चलो next, this process is called as evaporation. This process is called as evaporation. यही तो होता है बेटा इवापोरेशन। इसीलिए मैंने बोला था कि इवापोरेशन के लिए बॉइलिंग पॉइंट की जरूरत नहीं पड़ती है, वेपराइजेशन बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर होता है। इवापोरेशन तो भाई साहब, इवापोरेशन के लिए तो टेंपरेचर की रिक्वायरमेंट तक नहीं है। इवापोरेशन के लिए क्या करो, टेंपरेचर की रिक्वायरमेंट की भी जरूरत नहीं है। इवापोरेशन के लिए क्या होगा, सीधा काइनेटिक एनर्जी बढ़ा दो, टकरा दो, किसी से जाके भिड़ जाओ, तो भाई साहब काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। इसीलिए बोला जाता है, क्वेश्चन आया था जेई एडवांस में कि इवापोरेशन के लिए टेंपरेचर रिक्वायरमेंट है क्या? नहीं मेरे प्यारे दोस्त, टेंपरेचर का तो कोई किस्सा ही नहीं है यहां पे। अब मान लो एक एक ग्लास पानी रख दो, जहां स्टडी टेबल पे हो ना, एक ग्लास पानी रख देना, पांच दिन बाद उसी ग्लास को देखने आना, तो भाई साहब क्या होगा, वो पानी उसमें नहीं रहेगा, इवापोरेट हो गया है। टेम्परेचर दिया था क्या, गैस स्टोव पे रखा था क्या? नहीं, इवापोरेट हो गया, टेम्परेचर की तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अरे नहीं आया वहां समझ में, एकदम मजेदार कॉन्सेप्ट है कि नहीं। इवापोरेशन के लिए टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, तो डेली लाइफ में देखते हो तो क्वेश्चन पूछ लिया गया। Wow, what a concept. Actually this is how you feel chemistry, actually this is how you feel chemistry. चलिए अब इवापोरेशन की कुछ बातें कर लेते हैं, इवापोरेशन की कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, ठीक है ना, इवापोरेशन की कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। आइए, है ना? यस, टेम्परेचर के इंक्रीज, हाँ टेम्परेचर इंक्रीज से भी होगा, ऐसा मैंने नहीं बोला कि टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो इवेपोरेट नहीं होगा, बट बिना टेम्परेचर के भी इवेपोरेशन होता है। आप अपने नॉर्मल एसी वाले रूम में भी ग्लास भर के रख दो, दस दिन बाद आना वो ग्लास में पानी नहीं मिलेगा, ठीक है ना? क्योंकि मॉलिक्यूल्स का क्या होगा, टकराना होगा, मॉलिक्यूल्स का काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, मॉलिक्यूल्स भाई साहब एनर्जी लेके बाहर निकल आएगा। अरे बात समझ में आया कि नहीं? यस। चलिए अब आते हैं दोस्त इवापोरेशन की प्रॉपर्टीज पे। तो बेटा ये एक सरफेस फेनोमेना है। मान लो, मान लो आपको जिस ग्लास में आप दूध पीते हो, या फिर मान लो आपका कोई और शौक है तो उसका कोई मैं आ, वो नहीं कर सकते। मान लो उस वाले ग्लास में आप जो भी आपका पीने का शौक है उस वाली ग्लास में आपने पानी डाल दिया यहाँ पे, और मान लो मैंने एक टब लिया, मैंने क्या लिया बेटा, एक टब लिया, अब इसमें पानी भर दिया। मान लो इसमें मैंने 50 एमएल पानी रखा है और इसमें भी कुछ ऐसे ही पांच, पचास एमएल ही पानी रखा है। कौन जल्दी इवापोरेट होगा? ऑब्वियसली सरफेस एरिया ज्यादा होगा तो ज्यादा सरफेस मॉलिक्यूल्स आएंगे, और ज्यादा सरफेस मॉलिक्यूल्स आएंगे तो ज्यादा इवापोरेशन होगा, क्योंकि इवापोरेशन किसका होता है, तो सरफेस मॉलिक्यूल्स का। यहां पे कम सरफेस मॉलिक्यूल्स आएंगे तो यहां पे कम इवापोरेशन होगा। अरे बात समझ में आया क्या? चलो बेस्ट। सर ये सरफेस फेनोमेना है तो ज्यादा सरफेस ज्यादा evaporation, larger the surface more the evaporation. अरे हां ना बोलना पड़ेगा, हां और ना अलग अलग बोलना है। अगर समझ आए तो बोलना हां, अगर नहीं समझ आए तो बोलना ना। ये दोनों साथ में जो लिखते हो ना हां ना, ये पता नहीं क्या है, बीच का कंडीशन अच्छी नहीं है बेटा। चलिए नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्त यहां पे आते हैं इवापोरेशन टेम्परेचर से इंक्रीज होता है, बिना टेम्परेचर के भी हो जाएगा, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर दिया तो बेटा टेम्परेचर देने से क्या होगा, मॉलिक्यूल्स आपस में कोलाइड ज्यादा करेंगे और काइनेटिक एनर्जी ज्यादा बढ़ गया तो जल्दी ज्यादा इवापोरेट हो गया। अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भाई। सर टेम्परेचर जैसे ही दिया तो टेम्परेचर जैसे ही दिया तो हमारा क्या हो गया, मॉलिक्यूल्स कोलाइड किया, मॉलिक्यूल्स कोलाइड करके भाई साहब काइनेटिक एनर्जी बढ़ा के बाहर निकल जाएगा। पेट्रोल जल्दी कैसे इवापोरेट, अरे भाई साहब वो तो दूसरा ही कॉन्सेप्ट है, पेट्रोल में तो अलग ही कॉन्सेप्ट है, ठीक है ना। यस, वो यहां पे नहीं। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट अब आते हैं सर यहां पे। अब मान लो, मान लो यहां पे क्या होता है सुनिएगा, यहां पे क्या होता है सुनिएगा। ये तो सब हम किसकी बात कर रहे हैं, ये सर ओपन कंटेनर की बात कर रहे हैं। मान लो हमने डिब्बा बंद कर दिया, मतलब अब रूम, वो कहानी गाना सुना ही होगा आपने कि हम तो मैं कमरे में बंद थे और चाबी खो जाए। यहां पे लिक्विड मॉलिक्यूल्स ये गाना गा रहे हैं कि बेटा हम तो मैं कमरे में अब बंद हो गए हैं, क्लोज्ड कंटेनर है, अब पता नहीं चाबी खोया नहीं खोया है, लेकिन यहां पे जरूर आप देखिएगा कि भाई अब मैं क्लोज्ड कंटेनर की बात कर रहा हूं। किसकी? क्लोज्ड कंटेनर की। ओके, तो क्लोज्ड कंटेनर में क्या होता है सुनिएगा।
सर यहां भी मॉलिक्यूल्स, यहां भी सरफेस मॉलिक्यूल कोलाइड होगा। भाई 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 सुनना, यहां भी सरफेस मॉलिक्यूल्स कोलाइड करेंगे, यहां भी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। तो बेटा यहां भी जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा तो प्यारे दोस्त इसका भी एनर्जी बढ़ के क्या ऊपर आ जाएगा? अरे नहीं आया बात समझ में। अरे भाई इसका भी एनर्जी बढ़ के ऊपर आ जाएगा क्या? हाँ, तो इसका भी एनर्जी, लेकिन इस बार क्लोज्ड कंटेनर है, इस बार इसका चाबी खो गया है बेटा, इस बार इसका चाबी खो गया है, that means room बंद हो चुका है। तो बेटा क्लोज्ड कंटेनर में क्या होगा, ये जो मॉलिक्यूल ऊपर जाएगा वो कंटेनर के से टकराएगा, it will it will collide with the walls of the container, right? So the vapor molecules will collide with the walls of the container. अब भाई साहब जब कंटेनर से टकराएगा तो क्या कोई प्रेशर आएगा क्या वहां पे? यस। क्या वो वापस वो वेपर लिक्विड में कन्वर्ट होने लगेगा क्या? भाई अगर खुला रास्ता है तो कहीं दूर निकल जाएगा, लेकिन अगर क्लोज्ड कंटेनर है तो इसी से टकरा के वापस लिक्विड में कन्वर्ट होगा। बात समझ में आया क्या? तभी जब आप चीजों को गर्म करते हो ना, मान लो दूध गर्म कर रहे हो और गर्म करने के बाद मान लो गैस स्टोव से उतार दो, फिर ऊपर जो लीड रखते हो ढकने का ढक्कन, ठीक है ना, तो वो जो ढक्कन है उसको उठाओगे तो यहां पे वेपर्स, क्यों? क्योंकि वहां एनर्जी, सरफेस मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बहुत बढ़ी है। तो बेटा वो बाहर निकले हैं, लेकिन बाहर निकलेंगे अगर मान लो बिना ढके रखो तो सारा पानी उड़ जाएगा, लेकिन ढकोगे तो कोलाइड होगा और कोलाइड होके क्या होगा, वापस वो कंडेंस होगा, पानी में कन्वर्ट होगा। समझ रहे हो क्या? Yes, molecules collide with the walls of the container and get back to the liquid. तो फिर से जब अगर क्लोज्ड कंटेनर होगा तो फिर से दो चीज होगा, लिक्विड मॉलिक्यूल वेपर बनेगा और वेपर वापस लिक्विड बनेगा। अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भाई। सर अगर मेरे पास क्लोज्ड कंटेनर है तो मेरे पास अगेन टू थिंग्स होगा। पहला मेरे पास पहला मेरे पास वेपर में कन्वर्ट होगा, पहला मेरे पास वेपर में कन्वर्ट होगा, that means vaporisation होगा, और फिर मेरे पास दूसरा चीज क्या होगा, अरे सर कंडेंसेशन होगा। होगा क्या? कब तक होगा? अपना टाइम आएगा। ये कौन सा टाइम है इसका? इक्विलिब्रियम का दोस्त। इनिशियली इनिशियली इवापोरेशन होगा, आप सब लोगों को पता है। वेपराइजेशन क्यों लिख रहा हूं, sorry, this is not vaporization, this is evaporation. Temperature तो है ही नहीं ना, सुनो, this is evaporation, ठीक है ना, यहां पे वेपर्स में कन्वर्ट हो रहा है इवापोरेशन। चलिए तो क्या होगा बेटा? सर इवापोरेशन होगा तो पहले तो ताबड़तोड़ इवापोरेशन होगा, बहुत ज्यादा इवापोरेशन होगा। पहले तो कंटेनर में मान लो ये ढका हुआ है, मान लो ये कंटेनर को मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है, ये कंटेनर क्लोज हो गया, तो पहले इवापोरेशन होगा, पहले मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, वापस बाहर आएंगे और जाके इससे टकराएगा, और टकरा के वापस वो लिक्विड में कन्वर्ट होना चालू होगा, वापस वो लिक्विड में कन्वर्ट होना चालू होगा। तो दो प्रोसेस हो रहा है, एक ऊपर ले जा रहा है और दूसरा नीचे ला रहा है, एक इवापोरेट करके ऊपर ले जा रहा है, एक कंडेंस करके वापस नीचे आ रहा है। तो इनिशियल कंडीशन में तो मेरे प्यारे दोस्त क्या होने वाला है, इवापोरेशन ज्यादा होगा, कंडेंसेशन कम होगा।
हाँ भाई हाँ। अब आते हैं दूसरी बात पे। अपना टाइम आने वाला है बेटा। इक्विलिब्रियम पर क्या होगा, दोनों रेट बराबर हो जाएगा, और इसी इक्विलिब्रियम पे जो प्रेशर लगता है उसी को वेपर प्रेशर कहते थे। जब rate of condensation rate of evaporation के बराबर हो जाए तो इक्विलिब्रियम आता है, और इसी इक्विलिब्रियम पर जो प्रेशर लगता है उसी को तो वेपर प्रेशर कहते थे। आइए, the amount of vapour over the surface of the liquid at equilibrium is constant. Equilibrium पे क्या हुआ है, जितना वेपर में कन्वर्ट हो रहा है उतना ही वापस लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है। सुनना, जितना वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, ये जो यूट्यूब बनाया था मैंने यहां पे, ये जो मैंने मैनोमीटर यहां पे बनाया था मेरे प्यारे दोस्त, यहां पे मैंने क्या बोला था, चलो यहां पे मैंने क्या बोला था कि सर यहां पे वेपर्स वोलाटाइल लिक्विड है तो वेपर्स बनेगा। बेटा वेपर्स अगर बनेंगे, बेटा वेपर्स अगर बनेंगे तो प्यारे प्यारे दोस्तों सर एक तो प्रोसेस हो रहा है जो वेपर बन रहा है, और दूसरा प्रोसेस ये वेपर कंटेनर से टकरा के वापस लिक्विड बन रहा है, ठीक है ना। तो एक टाइम पर दोनों बराबर हो गए, तो क्या ये मॉलिक्यूल्स कांस्टेंट हो जाएंगे? क्या ये वेपर के मॉलिक्यूल्स कांस्टेंट हो जाएंगे? So amount of vapour of over the surface of the liquid at equilibrium is constant. और इस कांस्टेंट पर जो प्रेशर लगेगा दोस्त, यहां पे प्रेशर लगेगा ना, इस कांस्टेंट पर, इस इक्विलिब्रियम पर जो प्रेशर लगेगा, and the pressure applied by the vapour is called vapour pressure. अरे बात समझ में आई क्या? अरे बात समझ में आई क्या? डिफरेंस तो पता ही नहीं लगा अभी भी वेपर। अरे भाई वेपराइजेशन के लिए टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है। वेपराइजेशन हमेशा, मतलब मैंने वेपराइजेशन आपके इसमें नहीं है, आपके पार्ट में इवापोरेशन है, तो आप जो पढ़ रहे हो वो इवापोरेशन है। वेपराइजेशन हमेशा टेम्परेचर से होगा, अगर बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा टेम्परेचर दे दिया तब वेपराइजेशन होगा, ठीक है। यस, इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी के साथ एक थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी के साथ थोड़ा बहुत। चलिए नेक्स्ट, अब आते हैं वेपर प्रेशर के ऊपर। जो वेपर प्रेशर है, अब हमने इवापोरेशन बता दिया था, अब मैं वेपर प्रेशर बता रहा हूं। वेपर प्रेशर एक सरफेस फिनोमेना नहीं है। क्यों? अरे भाई वेपर प्रेशर सरफेस से क्या रिलेशन है? वेपर प्रेशर के लिए तो इक्विलिब्रियम आना जरूरी है, कंडेंसेशन और इवापोरेशन। भाई वेपर प्रेशर का मान लो, वेपर प्रेशर का मान लो ये, ये जो आपका शॉक है उसका ग्लास है, और मान लो मैंने यहां पे टब लिया, ठीक है, मान लो यहां पे मैंने जो ग्लास लिया और एक टब लिया, और यहां पे भी मैं वेपर प्रेशर देख रहा हूं, और यहां पे भी मैं वेपर प्रेशर देख रहा हूं, यहां तक लिक्विड भरा पड़ा है।
चलो अब क्या होगा सुनिएगा बेटा, ये अगर छोटा <coughs> ये अगर छोटा सरफेस है तो यहां पे इवापोरेशन कम होगा, तो यहां पे कंडेंसेशन भी कम होगा। यहां पे बड़ा सरफेस है तो इवापोरेशन बढ़ गया तो कंडेंसेशन भी बढ़ गया। तो इस सरफेस से इसका कोई लेना देना थोड़ी है। वेपर प्रेशर का सरफेस से क्या लेना देना है? वेपर प्रेशर का तो यह खोजना है कि भाई साहब इक्विलिब्रियम होना चाहिए, मतलब rate of evaporation is equal to rate of condensation. तो it is not a surface phenomena. बात समझ में आया? Next, vapour pressure does not depend on amount of the liquid. भाई अगर लिक्विड कम दोगे तो वेपराइजेशन कम होगा, तो कंडेंसेशन भी कम होगा, तो इस पर वेपर प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Vapour pressure size and the shape पे डिपेंड नहीं करेगा। साइज छोटा कर दोगे तो इवेपोरेशन कम हो जाएगा, तो कंडेंसेशन भी कम होगा। साइज बड़ा कर दोगे तो इवेपोरेशन बढ़ गया, तो कंडेंसेशन भी बढ़ गया। हाँ भाई बात समझ में आया क्या? चलो नेक्स्ट, अब आते हैं वेपर प्रेशर की। भाई साहब ये डिपेंड किस पे करता है? It depends on nature of the liquid. Liquid के नेचर पे डिपेंड करता है। मान लीजिए अगर मोलिक्यूलर फोर्सेस इंटरमोलिक्यूलर फोर्स के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ध्यान रखिएगा जो वेपर प्रेशर है वो इंटरमोलिक्यूलर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर इंटरमोलिक्यूलर फोर्स ज्यादा है, अगर मोलिक्यूल के बीच का फोर्स ज्यादा है, तो बेटा क्या मोलिक्यूल बाहर आ पाएगा? नहीं। क्या मोलिक्यूल अट्रैक्शन फोर्स से बाहर आ पाएगा? नहीं, क्योंकि ये वाला फोर्स ज्यादा है। सरफेस वाला फोर्स अगर ज्यादा हुआ, इंटरमोलिक्यूलर फोर्स का मतलब मेरे प्यारे दोस्त ये सरफेस वाला फोर्स की बात कर रहे हैं। अगर सरफेस वाला फोर्स ज्यादा हुआ तो बेटा ये तो इवापोरेट ही नहीं हो पाएगा ना। यहां अट्रैक्शन फोर्स जितना कम लगे उतना ही जल्दी निकल जाएगा, क्योंकि इसी अट्रैक्शन फोर्स से तो बाहर जाना है, तो इसलिए इनवर्स रिलेशन होगा। दूसरा, ये टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है, जो वेपर प्रेशर है वो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है। आप सुनिएगा, वो टेम्परेचर की डिपेंडेंसी हम क्लॉसियस रिलेशन से बताते हैं। ये आपकी श्रद्धा है, मतलब आपकी श्रद्धा मतलब आपकी ख्वाहिश है कि भाई साहब यहां पे ये वाला नाम आप दिमाग में रखना चाहें या नहीं, अपन ने तो कभी नहीं रखा, तो आपको भी सजेस्ट करेंगे कि क्लॉसियस रिलेशन से भी रख लीजिए। वैसे पूरा नाम ये है, ठीक है, अरे ठीक है, चलिए इनवर्स रिलेशन। चलिए अब आते हैं क्लॉसियस रिलेशन के ऊपर कि क्लॉसियस रिलेशन क्या होता है, ठीक है, यस सुनिएगा क्लॉसियस रिलेशन, गौर से सुनिएगा क्लॉसियस रिलेशन। एक मान लीजिए, मान लीजिए मैं मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं वेपर प्रेशर की बात कर रहा हूं। वेपर प्रेशर और टेम्परेचर का रिलेशन बता रहा हूं। क्लॉसियस रिलेशन क्या बताता है बेटा? वेपर प्रेशर और हमारा टेम्परेचर का रिलेशन बताता है, ठीक है ना। कहने का मतलब प्रेशर और टेम्परेचर का रिलेशन बताता है। अब सुनिएगा, वेपर प्रेशर क्या होता है सर? लिक्विड वेपर में कन्वर्ट होगा और वेपर वापस से लिक्विड में कन्वर्ट होगा। इक्विलिब्रियम का प्रेशर वेपर प्रेशर होता है। चलिए तो बेटा मैं सबसे पहला लिख दिया कि लिक्विड पहले गैस में कन्वर्ट होगा, तो अगर लिक्विड गैस में कन्वर्ट होगा तो उसमें वेपराइजेशन एनर्जी लगेगी, इसका कोई काम नहीं है। अब आइए मेरे प्यारे दोस्त, यहां पे डेल्टा वी मैं निकालना चाहता हूं। क्या निकालना चाहता हूं? चेंज इन वॉल्यूम। मैं इस रिएक्शन के लिए चेंज इन वॉल्यूम निकालना चाहता हूं, तो volume of the product minus volume of the reactant लिख दूं। अरे भाई नहीं समझ आया क्या? भाई मेरे पास लिक्विड से गैस जा रहा है तो कोई ना कोई वॉल्यूम का चेंज आया होगा, तो वॉल्यूम का चेंज क्या होगा? गैस का लिक्विड माइनस गैस का वॉल्यूम माइनस लिक्विड का वॉल्यूम। अच्छा भाई, आपको क्या यह भी पता है कि भाई गैस का वॉल्यूम बहुत बड़ा होता है एज कंपेयर टू लिक्विड का वॉल्यूम? गैस का वॉल्यूम बहुत बड़ा होता है एज कंपेयर टू लिक्विड का वॉल्यूम? अरे होता है नहीं होता है? होता है ना, होता है ना भाई, गैस का लिक्विड बहुत बड़ा होता है एज कंपेयर टू लिक्विड का वॉल्यूम। तो गैस का वॉल्यूम बहुत बड़ा है तो क्या मैं इसको इग्नोर कर दूं? भाई अगर मैं गैस का वॉल्यूम बहुत बड़ा है, उसके कंपैरिजन में ये बहुत छोटा है, तो आई विल इग्नोर दिस। भाई यही तो मैं बोल रहा हूं कि अगर गैस का लिक्विड, गैस का वॉल्यूम बहुत बड़ा है तो लिक्विड के वॉल्यूम से, तो I will ignore volume of the liquid, क्योंकि इसमें से मान लो एक लाख है और ये वन एम एल है, ये वन लाख एम एल है, ये वन एम एल है, तो उसमें से माइनस करने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। That means we will ignore this. तो delta V is actually volume of gas, delta V is actually volume of gas, ठीक है ना, delta V is actually volume of gas. यहां तो कोई दिक्कत नहीं है, यस। अच्छा, अगर ये आइडियल गैस है तो क्या मैं वॉल्यूम को एनआरटी अपॉन पी लिख सकता हूं क्या? अगर बेटा आइडियल गैस है तो PV is equal to nRT से V is equal to nRT upon P लिख सकता हूं क्या? अगर मैं वन मोल गैस बोल दूं तो एन की वैल्यू वन, आरटी अपॉन पी। तो delta V is equal to volume of the gas minus volume of the liquid, volume of the liquid को इग्नोर किया तो delta V is RT upon P for one mole. ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं कि आपने thermodynamics में, आपने thermodynamics में एक ये वाला रिलेशन पढ़ा था, thermodynamics में ये वाला रिलेशन पढ़ा था कि delta G is equal to V dP minus S dt, delta G is equal to V delta P minus S delta T. ऐसा भी कुछ अगर सुन रखा है तो भी काम चल जाएगा, बस सुनना चाहिए। आरटी समझ रहे हैं, ओके, बहुत अच्छा। तो मेरे प्यारे दोस्त यहां पे आइए, आपकी नजर बस इन्हीं चीजों को खोजती रहती है, वाह अमेजिंग। तो यहाँ पे आरटी, ओके फाइन, आरटी, चलो चलो इस बार आरटी एन के साथ नहीं है तो खुशी की बात है, है ना। आरटी हर समय एन के साथ होती है तो हमें दुख लगता है, पर चलो कोई बात नहीं। आओ अब मेरे प्यारे दोस्त क्लॉसियस रिलेशन की बात करते हैं, जिसमें डेल्टा जी क्या है, V delta P minus S delta T. ये तो हमने thermodynamics में पढ़ रखा है। अच्छा, तो इक्विलिब्रियम पे क्या डेल्टा जी जीरो होता है? भाई इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी जीरो होता है क्या? यस। तो क्या मैं लिख सकता हूं एट इक्विलिब्रियम, क्योंकि वेपर प्रेशर कहां है, इक्विलिब्रियम की ही तो प्रेशर है वेपर प्रेशर। तो इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी को मैंने जीरो रख दिया, that means V delta P is equal to S delta T. अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा।
V delta P is equal to S delta T. अच्छा अच्छा सर मैं क्या कर रहा हूं, ये जो ये जो एस को ना मैं डेल्टा एस लिख रहा हूं, छोटे से रिएक्शन की बात कर रहा हूं, एक रिएक्शन का चेंज देख रहा हूं, और जो वी है उसको मैं डेल्टा वी देख रहा हूं, क्योंकि मैं छोटे से रिएक्शन, मतलब एक रिएक्शन की बात कर रहा हूं तो उसमें एक स्मॉल चेंज फाइंड करना चाह रहा हूं। तो एस को डेल्टा एस रख दो, वी को डेल्टा वी रख दो, तो क्या ये बनेगा क्या? देख लो बन गया। यस, लास्ट का बस आपको ये प्रूफ ट्वेल्थ बोर्ड्स में आता है इसलिए मैं बता रहा हूं, वैसे आपको लास्ट का सीधा रिलेशन याद रखना है। चलिए बेटा यहां से मैं डीपी अपॉन डीटी निकालता हूं, क्या आएगा? यहां से मैं डीपी अपॉन डीटी निकालता हूं तो क्या delta S upon delta V आ रहा है क्या? मैं डीपी अपॉन डीटी निकाल रहा हूं तो delta S upon delta V आ रहा है क्या? यस। अच्छा thermodynamics में आपने डेल्टा एस का फॉर्मूला क्या पढ़ा था? Delta S is equal to delta H upon T पढ़ रखा था क्या thermodynamics में? thermodynamics में delta S is equal to delta H upon T पढ़ रखा था क्या? यस। सिमिलरली डेल्टा वी को आरटी अपॉन पी लिख सकते हैं क्या? इस बार अगेन आरटी एन के साथ नहीं है क्योंकि हम वन मोल की बात कर रहे हैं। यस, तो बेटा डेल्टा एस का वैल्यू रख दीजिए, डेल्टा बी का वैल्यू रख दीजिए। अरे रखिए, सोच के अरे रखिए। यस यस मिस्टर एम, आज नहीं कल होगा। चलो अब यहां पे देख लीजिए बेटा, डेल्टा एस क्या है, डेल्टा एच अपॉन टी, और डेल्टा वी को आर टी अपॉन पी लिख सकते हैं। यस बेटा इसको कुछ कुछ करो, कुछ कुछ करो, ऊपर ले जाओ, तो क्या आपको दिख रहा है P delta H upon R T square? ये ऊपर जाएगा तो P delta H upon R T square, देख लो P delta H upon R T square. Okay, तो आपको दिख रहा है ये जो वेपर प्रेशर है उसके टेम्परेचर के साथ रिलेशन एक्चुअली आ रहा है। हमें यही तो निकालना था, क्रॉस क्रॉसिस रिलेशन है क्या, वेपर प्रेशर का टेम्परेचर से रिलेशन, ये वही तो है बेटा। आ, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, सारे पी वाले को एक साथ लाते हैं और टेम्परेचर को उधर लाते हैं, same same variable same side और अदर वेरिएबल्स एक साइड, ठीक है ना। तो डीपी अपॉन पी कर लेते हैं इसको और टीटी को उधर भेज देते हैं। तो यहां पे आ जाएगा dP upon P is equal to delta H upon RT square into dt, कर दें ऐसा, सारे सेम वेरिएबल को एक साथ रख लेते हैं। तो चलिए मैं लिखता हूं बेटा dP upon P is equal to delta H upon RT square into dt, कर सकते हैं। यस, अब मैं मेरा कुछ मन कर रहा है यहां पे कि सर इसको इंटीग्रेट कर दो, दोनों साइड इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। अब यहां पे P है तो बेटा P1 से P2 और यहां पे T है तो बेटा T1 से T2। ये किया मैंने, P है तो P1 से P2 integrate किया, T है तो T1 से T2 integrate कर दिया। बेटा dP upon P का रिलेशन क्या Ln होता है? अरे भाई dP upon P का इंटीग्रेशन क्या Ln होता है? यस, तो ln P, बात समझ में आया क्या, ln P, और कहां से कहां तक, P, P1 से P2 तक। सिमिलरली यहां पे देखना बेटा, ये आ रहा है डेल्टा H कांस्टेंट है अपॉन R कांस्टेंट है, तो इसको बाहर ले लिया। ये आ रहा है वन अपॉन टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन dt के साथ, one upon x square dx का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन अपॉन एक्स। भाई वन अपॉन एक्स स्क्वायर क्या इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन अपॉन एक्स। देख लो बेटा, ये टी वन से टी टू हो रहा है क्या?
आ अमेजिंग, P1 से P2 तो क्या आ जाएगा, L N P one minus L N P two आ रहा है क्या भाई? यहां पे जब आप निकालोगे तो L N P one minus L N P two आ रहा है क्या? देख लो, देख लो, देख लो, थोड़ा समझ लो, देख लो और समझ लो। यस, तो L N A minus L N B को L N A upon B लिख सकते हो क्या? तो L N A upon B लिख दो ना यार, P two upon P one. अच्छा, एल एन पी टू पहले बड़ा वेरिएबल माइनस छोटा वेरिएबल, ठीक है ना, ऊपर upper variable minus lower variable, तो L N P two minus P one, तो आ जाएगा L N P two upon P one, ठीक है ना। यस, इतना आप समझदार हो। चलिए, तो अब आ गया मेरे पास L N P two upon P one is equal to delta H upon R one upon T one minus one upon T two, ठीक है ना। यही एक्चुअली में आपका क्या है, क्लॉसियस रिलेशन है, जो कि प्रेशर की टेम्परेचर के साथ रिलेशन देता है, जो कि प्रेशर की टेम्परेचर के साथ रिलेशन देता है। यह है आपका क्लॉसियस रिलेशन, ठीक है। यस, अब इस एल एन को लॉग के टर्म्स में रखना है तो बेटा 2.303 का गेम, गेम आएगा क्या? बस अगर मैं एल एन को लॉग से मल्टी लॉग चाहिए तो मुझे 2.303 लॉग रखना पड़ेगा, तो उस 2.303 को नीचे ले आया क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो ये क्या है बेटा, एल एन का फॉर्म है, और ये क्या है नीचे वाला बेटा आपका लॉग का फॉर्म है। बेटा क्लियर एकदम, एब्सोल्युटली क्लियर एकदम, यस। अच्छा, अब कहोगे कि सर इतना बड़ा है तो याद ही नहीं हो रहा। अरे यार इक्विलिब्रियम चैप्टर में क्या मैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की रिलेशन ये वाला बता रखा है आपको? इक्विलिब्रियम चैप्टर में ये वाला एक्चुअली बता रखा है मैंने इक्विलिब्रियम चैप्टर, तो आपको इक्विलिब्रियम चैप्टर से एग्जैक्टली रिलेट कर लेना है। Log P2 upon P1 है, यहां पे log K2 upon K1 था, दैट्स इट। और delta H upon R two point three zero three R one upon T one minus one upon P T two, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो। ये आपके पास क्लॉसियस रिलेशन है, ठीक है, यस। अब आता है आपके पास next topic that is boiling point. अब आता है आपके पास next topic that is boiling point, ठीक है ना, यस, ओके। तो क्रैश कोर्स कब से, साक्षी कुमारी आप 22, ठीक है, 22। सर ये तो कुछ अर्हेनियस, हाँ कुछ कुछ उसी टाइप का है, बिल्कुल बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, कुछ कुछ उसी टाइप का है, आयुष एब्सोल्युटली सही पकड़े आप, सही पकड़े हैं, सही पकड़े। अब बस करो, क्या बात कर रहे हो, एक घंटे में ही बॉइलिंग पॉइंट कल पढ़ेंगे, ठीक है। चार लेक्चर का चैप्टर है, एक लेक्चर हो चुका है, तीन लेक्चर और लगेगा। इसके जस्ट बाद हम रेडियो एक्टिविटी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आपका ट्वेल्थ का जो पोर्शन है ना, पहले उसको फिनिश कर देते हैं, इनफैक्ट अगले वीक के अंदर अंदर, ठीक है ना। तो रेडियो एक्टिविटी आपकी खत्म हो जाएगी, फिर गिन चुना के आपके चार चैप्टर बच रहे हैं, ठीक है ना, फिजिकल में। तो उसके बाद रेडॉक्स काइनेटिक्स, ठीक है, उसके बाद रेडॉक्स काइनेटिक्स एक वीक के अंदर, और फिर उसके बाद आयनिक और इलेक्ट्रो एक, एक वीक के अंदर, ठीक है। फिर अपन पूरा कवर कर लेंगे, ठीक है। पूरी कोशिश है कि अपन दस तारीख तक इसको वो कर देंगे, और फिर वापस से वन शॉट सबका स्टार्ट होगा, टेंशन मत लो, वापस से फिर से वन शॉट सबका स्टार्ट होगा, वापस से फिर से क्वेश्चन सीरीज सबका स्टार्ट होगा। बस if you are present live here, आपका सिलेक्शन में बहुत अच्छा मार्क्स आने वाला है, केमिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल रहने वाला है, क्योंकि डायरेक्टली बेटा क्वेश्चंस आते हैं इस पे, अब जैसे P2 दे देगा P1 पूछ लेगा, या P1 दे देगा P2 पूछ लेगा, ये डेल्टा H भी दिया होता है, R भी दिया होता है, T1 T2 सब दिया होता है, ठीक है ना। प्लस पे क्लास कब होगा? तो मेरे प्यारे दोस्त प्लस का क्लास, अच्छा एक बार, एक मिनट एक मिनट, आपको जीओसी पढ़ना है क्या सब लोगों को? आप सब लोगों को जीओसी पढ़ना है ना? यस, कल मैं एक्चुअली जीओसी पढ़ा रहा हूं, यस, हैंड रिटन नोट्स के साथ। आना चाहोगे आ जाओ, रुको मैं आपको लिंक देता हूं, आना चाहोगे आ जाओ, आपको लिंक देता हूं। आज प्लस की क्लास है। How many crack NEET and JEE किसने बना दिया भाई? Okay okay fine fine fine, yes, okay okay good good got it. चलो कंट्रोल ए कंट्रोल सी, एक सेकेंड मैं ना यहाँ पे पिन कर देता हूँ, आप ले लेना। कहाँ गयो गयो रे गयो, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ओ हेलो, इतना स्पैम करते हो, भग गया ऊपर, आया क्या मैसेज पिंड? ओके फाइन। ये वाली क्लास में कल जीओसी होगी सुबह साढ़े आठ, सुबह साढ़े आठ हम ऑर्गेनिक कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हम फिजिकल ऑलरेडी चला ही रहे हैं, प्लस पे हमारा इनऑर्गेनिक चल रहा है, ठीक है। तो सब तरफ से सब चैप्टर मोर्चा खुला हुआ है, बस सिलेक्शन के लिए सब कुछ कराने का आपको तैयार है, आप बस पढ़ते रहिए, ठीक है ना। तो कल एक्चुअली हम बॉइलिंग पॉइंट स्टार्ट करेंगे, यहाँ ये लास्ट था क्लॉसियस का, तो बॉइलिंग पॉइंट एक्चुअली हम कल स्टार्ट करेंगे। और बॉइलिंग पॉइंट के बाद अगर आप क्रैश कोर्स में चाहते हैं, देखो बेटा फिर से बेसिक से स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर वन से चैप्टर नंबर थर्टी तक, ठीक है। तो क्रैश कोर्स में बेटा आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, एडुकेटर से इंटरेक्ट करके और बहुत सारी बेनिफिट्स के साथ आप वहां पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। You will get also personal mentorship, अगर आप बाहुबली कोड लगाए हैं तो आपको पर्सनल मेंटोरशिप भी मिलेगा, ठीक है, यस। और आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे जाके आप ऐप को इंस्टॉल कर ले सकते हैं और आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको बाहुबली कोड अप्लाई करना है। एक अच्छा ऑफर ये है कि बेटा तीन मंथ की सब्सक्रिप्शन के लिए, तीन मंथ की सब्सक्रिप्शन के लिए आप, आप लेते हो अगर, तो आपका एक अगस्त तक वैलिड रहेगा। चार सवा चार महीने का टाइम है, बट तीन महीने का ही सब्सक्रिप्शन आपके वहां तक वैलिड रहेगा। You can opt this actually, ठीक है ना। ये आप ऑप्ट कर सकते हो, अपने आप एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है ना, अपने आप एक्सटेंड हो जाएगा। तो बारह महीने का हो या चौबीस महीने का हो, अपने आप आप अगर आप इलेवेंथ टेंथ से इलेवेंथ मूविंग है या इलेवेंथ से ट्वेल्थ मूविंग है, सो ये कोर्सेज आपके लिए बहुत अच्छे हैं। आप ईयर लॉन्ग कोर्सेज को ज्वाइन कर लीजिए। कोटा कोचिंग की एकदम रेप्लिका हम वहां पे देते हैं, एकदम रिपीट, एकदम रेप्लिका हम देते हैं वहां पे। और थैंक्स, बच गया, बच गया, चलिए, और बच गया तो चलो ठीक है। हाँ, जीओसी के बाद हम आइसोमेरिज्म करेंगे, ठीक है ना। जीओसी के बाद हम उस पर आइसोमेरिज्म करने वाले हैं सुबह साढ़े आठ बजे वाली क्लास में, ठीक है ना, यस। तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको पर्सनल मेंटोरशिप और गाइडेंस मिलेगी, ठीक है। चलिए, तो ये नीट की डेडलीस्ट कॉम्बिनेशन है। मैं हमेशा रिपीट करता हूं, you will get the best and best biology, you will get the ultimate physics, you will get one of the good chemistry also, right, है ना, बोल सकता हूं ऐसा। चलो, तो बेटा ऐसा ये टीम है आपके लिए पूरी डेडिकेटेडली काम करती है, इस चैनल पे फ्री में सब कुछ पढ़ाते हैं और जान लगाते हैं आपके लिए, ठीक है। बस आप भी जान लगाते रहिए, सिलेक्शन श्योर है।
और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ये गुनाह करके मत जाइएगा कि बिना सब्सक्राइब बटन छोड़ के गए। सब्सक्राइब बटन को स्मैश करके जाइएगा, एक बार उसको तोड़ डालना। सब लोग तोड़ डाले हो क्या? यस। और ये दोस्ती किसने नहीं की अभी तक यार, ये दोस्ती तो आपकी बहुत जरूरी होती है। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि अगले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपके पास आए तो बेल आइकन जरूर दबा देना, ठीक है। Thank you so much for joining the amazing session my dear students. Take care guys, bye bye, will meet you in the next session again. Till then take care, tata.